हेलो फ्रेंड्स, आज मैं BENGALI CHICKEN CURRY recipe share करने जा रही हूँ। Murgir Laal Jhol recipe share करने जा रही हूँ। चलिए फिर शुरू करते हैं। पहले हम लोग ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें कटा हुआ आलू ऐड करेंगे। आलू को मैंने थोड़े बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिए हैं और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। अगर आप आलू नहीं पसंद करते हैं आप तो आप ना, ना यूज़ करें, लेकिन बंगाली रेसिपी में आलू का यूज़ होता है। अब इसमें हम लोग नमक और हल्दी ऐड करेंगे और अच्छे से फ्राई कर कर लेंगे। आलू हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसे हम लोग निकाल लेंगे। देखिए आलू हमने निकाल लिया है। अब हम लोग इसमें एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे और दो सूखी लाल मिर्च और एक चम्मच ज़ीरा। हल्का सा इसे रोस्ट होने देंगे। उसके बाद एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे। चीनी डालने से बहुत ही अच्छा कलर आएगा और बंगाली रेसिपी में चीनी का यूज़ होता है और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। देखिए अब हम लोग प्याज के स्लाइसेस ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने तीन बड़ी साइज़ का प्याज यूज़ किया है और इसमें मैं अदरक, लहसुन और प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट रेडी कर लिया था, उसे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे। इसे हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम लोग एक टमाटर कटा हुआ ऐड कर देंगे। टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने देंगे। अब हम लोग इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर और टू टीस्पून धनिया पाउडर। मैं नॉर्मल मसाले यूज़ कर रही हूँ, कोई भी स्पेशल मसाला यूज़ नहीं कर रही हूँ और ज़्यादा मसाले का मैं यूज़ नहीं करती हूँ। अब हम लोग टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे।
और इसे अच्छे से भुनेंगे। मसाला हमारा जले नहीं, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। देखिए मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन चुका है, ऑयल भी छोड़ने लगा है। अब हम लोग इसमें चिकन ऐड करेंगे। ये साढ़े सात सौ ग्राम चिकन है। चिकन को अच्छे से भूनना है मसाले के साथ। देख सकते हैं चिकन से कितना पानी रिलीज़ हो चुका है। इसे ड्राई करना है अच्छे से। अब हम लोग इसमें आलू ऐड कर देंगे जो हमने पहले फ्राई करके रखे थे। और आलू के साथ अच्छे से चिकन को भूनना है ताकि आलू में भी फ्लेवर चला जाए चिकन का। देखिए बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। अब हम लोग इसमें पानी ऐड करेंगे। देखिए हमने पानी ऐड कर दिया है।
देखिए हमने पानी ऐड कर दिया है। अब इसे हम लोग बॉयल आने देंगे। देखिए इसमें बॉयल आ चुका है। अब इसे हम लोग आठ नौ मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक होने देंगे।
देखिए आठ नौ मिनट हो चुके हैं। अब हम लोग इसमें लास्ट में गरम मसाला ऐड कर देंगे और दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। chicken curry हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे गर्मा गर्म राइस के साथ इंजॉय करें। और मेरी रेसिपी अगर पसंद आए आपको तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.